श्री गनेशाय नमाहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिती ले कर आती है इस वजे से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत पुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहा है दोस्तों चंद्रमा इस दिन आपकी कुंडली में दूसरे स्थान में रहेंगे यानि धनभाव में रहेंगे जी हाँ ये चंद्रमा की पोजीशन काफी अच्छी र किसी भी तरह का आदान प्रदान आज आप कर सकते हैं। इस समय में महत्व पुरुन फैसले ले और उस पर अमल करें। लाब जरूर मिलेगा। जो भी फैसले लोगे वो सही साबित होगे। आपके फ्यूचर के लिए प्लानिंग करनी है तो ये समय आपके लिए बिल्कुल सही है। जो विद्धर थी अपने परिवार से दूर रहते करना इन चीजों के लिए समय काफी अनुकुल है। एक दूसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा वो संबंद अधिक मधूर बनेगे। पार्टनर्स के बीच अगर पहले से ही किसी तरह की अनबन बनी हुई है तो वो अनबन जरूर दूर होगी। प्रयास जरूर करे अनबन या किसी तरह की दुरिया है तो मिट जाएगी। मैरिड लाइब भी इस समय में मधूर रहेगी। पार्टनर्स एक दूसरे को अच्छे से समझेगे। प्यार व शांती का माहोल आपके घर में आपके परिवार में आपको इस समय में देखने को मिलेगा। अगर स्वास्ते की ब बहुत अच्छे रहेगी प्रसनताव आनंद में दीन व्यतित होगा। इस दिन सफेद रंका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा और छे अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है। दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी प तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा।